लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। बॉलीवुड की superhit singer कनिका कपूर corona virus से पीड़ित हैं। Kanika Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences में भर्ती हैं और वहां उनका कोरोना का इलाज चल रहा है। लेकिन इसी बीच कनिका की जिंदगी पर खतरा मंडराता नजर आ रहा है। मिली जानकारी के मुताबिक कनिका की कोरोना की पांचवी रिपोर्ट सामने आई है। डॉक्टर्स का कहना है कि कनिका की पांचवी रिपोर्ट भी कोरोना पॉजिटिव आई है, जिसके बाद उनकी जिंदगी पर खतरा मंडराता नजर आ रहा है। कोरोना की पांचवी रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद कनिका के साथ साथ उनके परिवार वाले भी परेशान हो गए हैं। कनिका की कोरोना की चौथी रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर उनके परिवार वालों का कहना था कि कनिका का इलाज ठीक से नहीं चल रहा है और देश में लॉकडाउन होने के कारण हम कनिका को अच्छे इलाज के लिए एयरलिफ्ट भी नहीं कर सकते। हम कनिका के जल्दी ठीक होने की कामना कर सकते हैं। अब सिंगर की पांचवी रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद उनकी व उनके परिवार की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। हालांकि कनिका की स्थिति पर डॉक्टरों का कहना है कि उनकी हालत स्थिर है। कोरोना के कई मरीज चार हफ्ते में स्वस्थ हो जाते हैं, जबकि कई को दो महीने का समय भी लग जाता है। यह मरीज के शरीर की प्रतिरोधक क्षमता पर निर्भर करता है। बता दें कि सिंगर कनिका कपूर लंदन से लौटी थी और वह कोरोना संक्रमित पाई गई थी। लंदन से लौटने के बाद कनिका ने 100 से ज़्यादा लोगों की पार्टी भी होस्ट की थी, जिसके बाद सोशल मीडिया पर उनकी जमकर ट्रोलिंग भी हुई थी। वह बॉलीवुड के कई सितारों ने उन पर सवाल भी खड़े कर दिए थे, जबकि इस बारे में कनिका ने अपना दर्द बयां करते हुए कहा था कि जब मैं लंदन से लौटी थी तब उन्हें इस बीमारी के बारे में इतनी ज़्यादा जानकारी नहीं थी। उन्होंने बताया कि जब वे लंदन से लौटी थी तब भारत में लोगों को आइसोलेशन में नहीं रखा जा रहा था। कनिका का कहना है कि वे होली से पहले 9 मार्च को लंदन से भारत लौटी थी, लेकिन कनिका के इस महामारी को लेकर गैर जिम्मेदाराना व्यवहार के लिए उन पर सवाल भी खड़े हुए और एफआईआर भी दर्ज हुई। कनिका की पांचवी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आने के बाद डॉक्टरों की मुश्किलें बढ़ गई हैं, साथ ही यह उनके लिए चिंता का सबब बना हुआ है।